जहां दिखे मारियो, अपना समझ के खा लियो।
नमस्कार, News Night के एक और अंक में आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं वसीम मिश्रा। हम आपको हेडलाइंस दिखाएंगे, लेकिन उससे पहले जो इस वक्त की जो बड़ी खबर वो ये कि बीजेपी ने, भाजपा ने दूसरी लिस्ट जारी कर दी अपने उम्मीदवारों की। हम ब्रेकिंग न्यूज के तौर पे आपको दिखा रहे हैं। आप देखिए, धारवाड़ से प्रहलाद जोशी को टिकट दिया गया है। दूसरी लिस्ट में हावेरी से कर्नाटक के पूर्व सी एम बसवराज बोम्मई को उम्मीदवार बनाया गया है लोकसभा चुनाव के लिए। नितिन गडकरी नागपुर से फिर से वो लड़ेंगे चुनाव, चुनावी मैदान में होंगे नितिन गडकरी। उस साथ ही साथ पीयूष गोयल जो कि राज्यसभा के मेंबर हुआ करते थे, अब उनको मुंबई उत्तर से इस बार लोकसभा चुनाव में उतारा गया है मैदान में। और साथ ही साथ उन्होंने प्रधानमंत्री का आभार भी व्यक्त किया है पीयूष गोयल ने। तो ये सब आपको बताएंगे, अपने संवाददाता के पास भी आपको लिए चलेंगे, लेकिन सबसे पहले शुरुआत करना चाहेंगे इस वक्त की हेडलाइंस के साथ। प्रधानमंत्री ने प्रधानमंत्री सामाजिक उत्थान और रोजगार आधारित जन कल्याण पीएम सूरज राष्ट्रीय पोर्टल किया लॉन्च। वंचित समुदायों के एक लाख उद्यमियों के लिए ऋण सहायता को दी मंजूरी। प्रधानमंत्री ने करीब सवा लाख करोड़ रुपए की तीन सेमीकंडक्टर परियोजनाओं की रखी आधारशिला। प्रधानमंत्री ने इंडियाज टेकेड चिप्स फॉर विकसित भारत कार्यक्रम में कहा, चिप निर्माण अपार संभावनाओं के खुलेगा द्वार, आत्मनिर्भरता को मिलेगा बढ़ावा। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने दिल्ली मेट्रो के चरण फोर की परियोजनाओं के दो गलियारों, लाजपत नगर से साकेत जी ब्लॉक और इंद्रलोक से इंद्रप्रस्थ को दी मंजूरी। भारत मध्य पूर्व यूरोप आर्थिक गलियारे से संबंधित भारत यू ए ई के बीच अंतर सरकारी फ्रेमवर्क समझौते को भी मिली मंजूरी। भाजपा ने लोकसभा चुनावों के लिए जारी की दूसरी लिस्ट। नागपुर से नितिन गडकरी, मुंबई उत्तर से पीयूष गोयल, करनाल से मनोहर लाल, हमीरपुर से अनुराग सिंह ठाकुर प्रत्याशी।
मुख्यमंत्री ममता बनर्जी और उनके भाई स्वप्न बनर्जी के बीच कलह खुलकर आई सामने। हावड़ा लोकसभा सीट से उम्मीदवार न बनाए जाने से नाराज होकर स्वप्न बनर्जी ने की बगावत। ममता बनर्जी ने अपने भाई को लालची बताते हुए रिश्ते नाते खत्म करने की कही बात। सीएए को लेकर ममता बनर्जी और अरविंद केजरीवाल समेत विपक्षी नेताओं की बयानबाजी पर बीजेपी का करारा प्रहार। कहा, झूठ और भ्रम फैलाना बंद करे विपक्ष। सीएए से न तो किसी की नौकरी जाएगी और न ही नागरिकता। भारत और मॉरिशस के बीच चार समझौता ज्ञापनों पर हस्ताक्षर। वित्तीय, सिविल सेवाओं, कराधान और जांच एजेंसियों सहित द्विपक्षीय संबंधों की मजबूती पर बल। और सूचना और प्रसारण मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने प्रसार भारती की समाचार साझाकरण सेवा P B S H A B D यानी शब्द का किया शुभारंभ। दूरदर्शन समाचार और आकाशवाणी की संशोधित वेबसाइट और news on A I R app भी किया जारी। शुरुआत इस वक्त की बड़ी खबर के साथ। बीजेपी ने लोकसभा चुनाव के लिए पार्टी प्रत्याशियों की जो दूसरी लिस्ट है, जो दूसरी सूची है, वो जारी कर दी है। केंद्रीय मंत्रियों की बात की जाए तो अनुराग सिंह ठाकुर एक बार फिर से हिमाचल प्रदेश के हमीरपुर से वो चुनावी मैदान में होंगे। वहीं पीयूष गोयल को मुंबई उत्तर से, नितिन गडकरी को नागपुर से मैदान में उतारा गया है। वहीं दूसरी लिस्ट में तीन पूर्व मुख्यमंत्रियों के भी नाम शामिल हैं। हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर को करनाल से, उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत को हरिद्वार से, कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई को हावेरी से उम्मीदवार बनाया गया है। वहीं अनिल बलूनी को गढ़वाल से, तेजस्वी सूर्या को बेंगलुरु साउथ से, हर्ष मल्होत्रा को पूर्वी दिल्ली से टिकट दिया गया है। तो इस वक्त की ये बड़ी खबर तो हम आपको लगातार बता रहे हैं किस तरह से किन किन लोगों को दूसरे लिस्ट में शामिल किया गया जो कि चुनावी मैदान में होंगे। पीयूष गोयल को मुंबई उत्तर से टिकट दिया गया है। कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई को हावेरी से टिकट दिया गया है। और आप देख सकते हैं इस लिस्ट में बालाघाट, छिंदवाड़ा, उज्जैन, धार, इंदौर, महाराष्ट्र, अलग अलग राज्यों की कुल ग्यारह राज्यों से ये बहत्तर उम्मीदवारों की सूची। नंदुरबार, धुले, जलगांव, रावेरा, अकोला, वर्धा, नागपुर से नितिन गडकरी आप देख सकते हैं, चंद्रपुर, नांदेड़, जालना, डिंडोरी, भिवंडी, मुंबई उत्तर, मुंबई उत्तर पूर्व, पुणे, अहमदनगर बीड से पंकजा मुंडे, लातूर आप देख सकते हैं माढ़ा सांगली से, ये महाराष्ट्र की बात। इसे इस तरह से तेलंगाना आदिलाबाद से गोदाम नागेश, पेदप्पले, मेडक, महबूबनगर, नलगोंडा, महबूबाबाद, त्रिपुरा से त्रिपुरा ईस्ट से उम्मीदवारों का नाम डिक्लेयर कर दिया गया है। गढ़वाल में आप देख सकते हैं अनिल बलूनी और हरिद्वार से त्रिवेंद्र सिंह रावत। तो ये कुछ वो नाम हैं जिनको कि इस दूसरे लिस्ट में उनका नाम शामिल किया गया। हम जानते हैं कि पहले लिस्ट में कुल एक सौ पंचानवे उम्मीदवारों के नामों का ऐलान किया गया था और अब अब से कुछ देर पहले ही ये दूसरी लिस्ट आई जिसमें कि बहत्तर उम्मीदवारों के नाम इसमें शामिल है। हमारे साथ हमारे सहयोगी शैलेंद्र मिश्रा इस वक्त जुड़ चुके हैं। शैलेंद्र, एक सौ पंचानवे पहले और अब बहत्तर, क्या कुछ इस खास दूसरी लिस्ट में?
एक समन्वय दिखता है। ये जो दूसरी सूची है भारतीय जनता पार्टी की, उसमें एक तरफ जहां जो अनुभवी चेहरे हैं, चर्चित नाम है, केंद्रीय मंत्री हैं, उनको चुनाव मैदान में उतारा गया है।
हम्म
पीयूष गोयल मुंबई उत्तर से चुनाव मैदान में उतारे गए हैं, लोकसभा उम्मीदवार होंगे।
हम्म हम्म
केंद्रीय मंत्री, सूचना प्रसारण मंत्री हमीरपुर हिमाचल से फिर से लोकसभा के उम्मीदवार बनाए गए हैं। बीजेपी के राष्ट्रीय मीडिया प्रभारी हिमाचल के हरियाणा से चुनाव मैदान में होंगे। तो वहीं हम देख रहे हैं कि कई युवाओं को टिकट मिला है, कई नए चेहरों को टिकट मिला है। आप दिल्ली की एक सीट से देखें तो हर्ष मल्होत्रा को टिकट दिया गया है। इस तरह से हम देख रहे हैं तो तमाम नए नाम है।
बिल्कुल,
धारवाड़ से आप देखें तो कद्दावर नेता बीजेपी के कर्नाटक से आते हैं, केंद्रीय मंत्री हैं प्रहलाद जोशी, उन्हें टिकट दिया गया है।
प्रहलाद जोशी जी,
आप अगर युवा चेहरों की बात करें तो पंकजा मुंडे, जो आप देखें कि महाराष्ट्र की बीजेपी की राज की राज्य की राजनीति में ज्यादा सक्रिय थी, अब उन्हें बीड से लोकसभा उम्मीदवार बनाया गया। पहले प्रीतम मुंडे, उनकी बहन, वो लोकसभा से चुनकर आती थी। तो इस तरह के बदलाव देखने को मिले हैं। और हम देख रहे हैं कि पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर करनाल से चुनाव मैदान में उतारे गए हैं लोकसभा उम्मीदवार के तौर पर बीजेपी के।
हम्म हम्म
तो इस तरह से तमाम जो दिग्गज नेता हैं भारतीय जनता पार्टी के, जिनको यह संकेत दिया गया था कि वो लोकसभा चुनाव उन्हें लड़ाया जा सकता है, उनके नाम भी सूची में है। साथ ही साथ नए चेहरे हैं, संगठन के चेहरे हैं और एक संतुलन दिखता है। महिलाओं की भी एक अच्छी खासी संख्या है। आप देखें चाहे कर्नाटक से शोभा करंदलाजे हो या फिर दूसरे राज्यों से बात करें, तो ये एक बहुत महत्वपूर्ण एक तरह से कहें संकेत है बीजेपी के लिए कि एक संतुलन बनाया उसने अपनी इस दूसरी सूची में, जिसमें बहत्तर उम्मीदवारों के नाम का ऐलान किया गया।
जी। और शैलेंद्र, जिस तरह से अनिल बलूनी का नाम शामिल हुआ है उससे ये बात भी स्पष्ट हो रहा है, जिस जिस बात का जिक्र प्रधानमंत्री कई बार करते हैं कि संगठन के व्यक्ति को भी मौका दिया जाता है और उसी को चरितार्थ करते हुए अनिल बलूनी को सामने लाया गया है और वो एक बार फिर से चुनावी मैदान में उनको लाया गया है।
असीम, बहुत चर्चा थी कि उन्हें उत्तराखंड के किसी एक सीट से, गढ़वाल से या फिर बगल की सीट से चुनाव मैदान में उतारा जा सकता है, लोकसभा लड़ाया जा सकता है।
हम्म
और आज जब जो सूची आई तब उनके नाम का ऐलान किया गया। लेकिन सिर्फ अनिल बलूनी ही नहीं, आप देखें संगठन के तमाम चेहरे हैं। तेजस्वी सूर्या फिर से चुनाव मैदान में रहेंगे, बीजेपी के राष्ट्रीय जो युवा मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
आप उनकी जो बेंगलुरु साउथ जो सीट है वहां से जब पिछली बार चौदह में चुनाव मैदान में उतारा गया था, उसके बाद से लगातार हम देख रहे हैं कि एक एक बड़े चेहरे के तौर पर कर्नाटक में युवा चेहरे के तौर पर उभर रहे हैं, वो भी चुनाव मैदान में उतारे गए हैं। पंकजा मुंडे युवा चेहरा है, आप उस तरह से देखें। और भी आप अगर तमाम नाम देखें जो उतने चर्चित भले ही नहीं है लेकिन संगठन से आए हैं, तो आप एक समन्वय देखते हैं।
हम्म
संगठन के नेताओं को काफी आगे बढ़ाने की कोशिश की गई है, एक संतुलन बनाने की कोशिश की गई है अनुभवी चेहरों में और साथ ही साथ नए चेहरों में।
हम्म
तो निश्चित तौर पर पार्टी ने स्पष्ट संकेत दिया है कि भूमिकाएं बदलती रहती हैं, उस लिहाज से कभी कभी चुनावी राजनीति में संगठन के कद्दावर नेताओं को उतारा जाता है मैदान में।
बिल्कुल। और और शैलेंद्र, मनोहर लाल को अभी देखा हमने कि वहां से वो सी एम थे हरियाणा में, वहां से उन्होंने इस्तीफा दिया और अब उनका नाम इस लिस्ट में शामिल है।
वही मैं कह रहा था कि भारतीय जनता पार्टी में भूमिकाएं बदलती रहती हैं।
हम्म
आप मुख्यमंत्री, आज से दो दिन पहले वो मुख्यमंत्री थे और उनकी जगह जब नए मुख्यमंत्री के नाम का ऐलान किया गया, कल ही बैठक हुई और शपथ भी नायब सैनी ने लिया, बीजेपी के वो प्रदेश अध्यक्ष मौजूदा तौर पर थे, उनकी भूमिका बदली।
बिल्कुल। हम्म बिल्कुल।
तभी ये कहा गया था कि मनोहर लाल खट्टर को लोकसभा चुनाव लड़ाया जा सकता है और हमने आज देखा कि दूसरी सूची में उनके नाम का ऐलान भी हो गया।
हम्म
तो ये भारतीय जनता पार्टी का एक तरीका है कि आप पूर्वी दिल्ली से हर्ष मल्होत्रा जैसे चेहरे को चुनाव मैदान में उतारा गया और हम दिल्ली में देख रहे हैं कि एक सीट को छोड़ दे तो हर सीट पर कोई नया चेहरा उम्मीदवार के तौर पर सामने आया है।
हम्म बिल्कुल। हम्म हम्म
पहले बांसुरी स्वराज का नाम हम जानते हैं कि पहली सूची में बहुत चर्चा में था।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल।
तो इस तरह से तमाम नए चेहरे आप देखेंगे कि लोकसभा चुनाव में बीजेपी की तरफ से चुनाव मैदान में नजर आएंगे। तो ये पार्टी की एक रणनीति दिखाता है कि वो कद्दावर चेहरों को चुनाव मैदान में उतारना चाहती है और एक संकेत भी है।
हम्म हम्म
बीजेपी ये कह भी रही है कि देखिए हमारे कद्दावर चेहरे, हमारे युवा चेहरे लोकसभा चुनाव लड़ रहे हैं।
हम्म
वहीं दूसरी तरफ आप देखें कांग्रेस पार्टी है जिसके तमाम बड़े नेता जो कद्दावर नेता है वो लोकसभा चुनाव लड़ने से एक तरह से किनारा काट रहे हैं या फिर एक कन्नी काट रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म ऐसे में शैलेंद्र, जैसा कि प्रधानमंत्री ने कहा कि इस बार के चुनाव में तीन सौ सत्तर सीटें तो लाने ही लाने हैं और एन डी ए चार सौ पार, तो तीन सौ सत्तर का जो टारगेट है, मुझे लगता है कि इन जो जो लिस्ट एक सौ पंचानवे की बात हो, पहले लिस्ट के या फिर दूसरे लिस्ट के बहत्तर लोगों की बात हो, इन पे एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी होगी कि ये जिताएं। तीन सौ सत्तर का जो प्रधानमंत्री ने एक विजन रखा है उसको अचीव करना बहुत जरूरी है।
असीम, देखिए बीजेपी की रणनीतिकार उस पर आगे बढ़ रहे हैं। आप जानते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का सबसे लोकप्रिय चेहरा है, बीजेपी का इतना मजबूत बूथ स्तर तक संगठन है और बीजेपी तीन सौ सत्तर तक पहुंचने के लिए कितना कोशिश कर रही है, इसके लिए मैं दो उदाहरण देना चाहूंगा। आज ही जो एल जे पी रामविलास पासवान है, चिराग पासवान के साथ जो उनकी पार्टी है, चिराग पासवान के साथ एक सहमति हो गई है।
हम्म
इतने माता पच्ची के बाद संभवतः पांच सीट बीजेपी बिहार में उन्हें देगी। बीजेपी अपने सभी सहयोगियों को साथ रख रही है।
हम्म
चंद्रबाबू नायडू फिर से वापस आए हैं और पवन कल्याण की जनसेना आंध्र प्रदेश में उनके साथ गठबंधन हुआ है।
हम्म
आप देखिए उत्तर प्रदेश में बीजेपी इतनी मजबूत थी, फिर भी आर एल डी को साथ जोड़ा। निषाद पार्टी पहले से ही साथ है, अपना दल पहले से ही साथ है, सुभाषपा को साथ लाया गया, उनके नेता को मंत्री राज्य में बनाया गया। आप देखिए एक एक राज्य में बीजेपी गठबंधन सहयोगियों को तलाश रही है, उनको साथ में जोड़ रही है और अंतिम दौर की बातचीत चल रही है ओडिशा में।
हम्म
हालांकि उसमें कुछ कहा जा रहा था कि दिक्कतें हैं, तो वहां पर भी अगर सब कुछ ठीक रहा तो आप देखेंगे कि नवीन पटनायक के साथ बीजेडी और बीजेपी का गठबंधन हो जाएगा।
हम्म
तो ये बीजेपी की ये रणनीति दिखाती है कि राज्य दर राज्य अपनी स्थिति को मजबूत करने के लिए लोकसभा चुनाव में दो हज़ार उन्नीस के मुकाबले चुनाव लड़ रही है।
हम्म
उत्तर प्रदेश में अस्सी का अस्सी का अस्सी का अस्सी सीट का नारा इसलिए दिया गया है कि वहां से सीटें बढ़ाई जा सके।
हम्म हम्म जी
तो इस तरह से बीजेपी की रणनीति काम कर रही है और सभी को पता है कि जो उम्मीदवार चुनाव मैदान में है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का सबसे लोकप्रिय चेहरा उनके साथ है और साथ ही साथ बीजेपी का मजबूत संगठन और बूथ स्तर तक जो मजबूत संगठन।
बिल्कुल, चलिए, बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया शैलेंद्र इन तमाम ताज़ा अपडेट्स को हम तक पहुंचाने के लिए। तो बीजेपी ने अपनी दूसरी लिस्ट भी जो है वो जारी कर दी। इससे पहले पहले लिस्ट में एक सौ पंचानवे उम्मीदवारों के नाम और अब दूसरी लिस्ट में बहत्तर उम्मीदवारों के नाम शामिल हैं। बढ़ेंगे आगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज प्रधानमंत्री सामाजिक उत्थान और रोजगार आधारित जन कल्याण यानी कि पीएम सूरज राष्ट्रीय पोर्टल लॉन्च किया और वंचित समुदायों के एक लाख उद्यमियों के लिए ऋण सहायता को मंजूरी दी। इस कार्यक्रम में देश भर के चार सौ सत्तर से अधिक जिलों से वंचित समूहों के विभिन्न सरकारी योजनाओं के लगभग तीन लाख लाभार्थियों ने हिस्सा लिया। प्रधानमंत्री ने National Action for Mechanised Sanitation Ecosystem यानी नमस्ते के तहत सीवर और सेप्टिक टैंक श्रमिकों को आयुष्मान स्वास्थ्य कार्ड और पी पी ई किट का भी वितरण किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जैसे ही बटन दबाया वैसे ही सीधे गरीबों के बैंक खातों में सात सौ बीस करोड़ रुपए की सहायता राशि पहुंच गई। इससे वंचित वर्ग के एक लाख उद्यमियों को फायदा पहुंचा, जो समाज के सबसे कमजोर तबके की नुमाइंदगी करते हैं। पीएम मोदी ने कहा कि आज दलित, पिछड़े और वंचित समाज के कल्याण की दिशा में देश एक और बड़े अवसर का साक्षी बन रहा है। उन्होंने कांग्रेस पर दलित, वंचित, पिछड़ा और आदिवासी समाज को पीछे रखने का आरोप लगाया और कहा कि ये वर्ग आगे आ जाता तो इनकी परिवारवादी राजनीति बंद हो जाती।
मोदी जब दलित वंचित समाज की सेवा के लिए कुछ भी करता है तो इंडी गठबंधन वाले लोग सबसे ज्यादा चिढ़ जाते हैं। कांग्रेस वाले कभी नहीं चाहते कि दलितों, पिछड़ों, आदिवासियों का जीवन आसान बने। वो तो आपको बस तरसा कर ही रखना चाहते हैं।
आप किसी भी योजना को देखिए, इन्होंने आपके लिए शौचालय बनवाने का मजाक उड़वाया, इन्होंने जनधन योजना और उज्ज्वला योजना का विरोध किया। जहां राज्यों में इनकी सरकारें हैं, कई योजनाओं को इन्होंने आज तक लागू नहीं होने दिया। ये जानते हैं कि दलित, वंचित, पिछड़ा, ये सारे समाज और वहां के युवा अगर आगे आएंगे तो इनकी परिवारवादी राजनीति की दुकान बंद हो जाएगी।
प्रधानमंत्री ने कांग्रेस पर वंचित वर्ग के लोगों को उनके भाग्य के भरोसे छोड़ने का आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि कांग्रेस की सरकारों ने वंचित वर्ग के लोगों के महत्व को कभी नहीं समझा।
कांग्रेस की सरकारों ने देश के विकास में वंचित वर्ग के महत्व को कभी समझा ही नहीं था, उनको परवाह ही नहीं थी। इन लोगों को कांग्रेस ने हमेशा सुविधाओं से वंचित रखा। देश के करोड़ों लोगों को उनके भाग्य के भरोसे छोड़ दिया गया। और दुर्भाग्य देखिए, ऐसा एक माहौल बन गया कि भाई ये योजनाएं, ये लाभ, ये जीवन तो उनके लिए है, हमारे लिए तो नहीं, हमें तो ऐसे ही मुसीबतों में जीना है। ये मानसिकता बन गई और इसके कारण सरकारों के खिलाफ शिकायत भी नहीं रही। मैंने उस मानसिक दीवार को तोड़ दिया है। अगर आज अच्छे घरों में गैस का चूल्हा होगा तो वंचित के घरे में भी गैस का चूल्हा होगा। अगर अच्छे अच्छे परिवारों के बैंक के खाते होंगे तो गरीब का, दलित का, पिछड़ों का, आदिवासी का, उसका भी बैंक खाता होगा।
प्रधानमंत्री ने सामाजिक उत्थान एवं रोजगार आधारित जन कल्याण यानी पीएम सूरज राष्ट्रीय पोर्टल का शुभारंभ किया। उन्होंने कहा कि दो हज़ार चौदह में केंद्र सरकार ने सबका साथ सबका विकास के विजन के साथ काम करना शुरू किया। जिन लोगों ने सरकार से उम्मीद छोड़ दी थी, सरकार उनके पास पहुंची और देश के विकास में उन्हें भागीदार बनाया। Bureau report, D D news. और प्रधानमंत्री ने अनुसूचित जाति, पिछड़ा वर्ग और स्वच्छता कार्यकर्ताओं सहित वंचित समूहों के विभिन्न सरकारी योजनाओं के लाभार्थियों के साथ भी बातचीत की।
आप अपने व्यवसाय के जरिए किसानों की मदद कर पाते होंगे तो वो कैसे करते हैं और भविष्य में आप क्या करना चाहते हैं?
मैंने जो मैंने इसमें एक इनोवेटिव इनोवेटिव प्रोडक्ट बनाया है जो सारे किसानों को बहुत फायदेमंद है और वो हर देश के हर किसान को वो अगर वो यूज करता है तो उसके का, काफी सारी जो वेस्ट वाटर है वो बच सकता है।
तो आपने खुद ने इसको इनोवेट किया है, खुद ने बनाया इसको?
हाँ, ये इसको मैंने खुद बनाया है और इसके लिए मुझे भारत सरकार से पेटेंट मिला है।
मतलब आप किसानी भी करते हैं, जल संरक्षण करते हैं, एक प्रकार से आप तो पर्यावरण का भी काम कर रहे हैं, दोनों काम कर रहे हैं।
Yes sir.
अगर कृषि क्षेत्र में कोई उद्यमी आना चाहे तो आप उनको क्या सलाह देंगे?
मैं, भारत एक कृषि प्रधान देश है और मैं इस ये नवीन जो भी नए उद्योजक है उनको बोलना चाहूँगा कि आप भी ऐसी स्कीम का बेनिफिट्स ले और अपना फायदा करें।
और यहाँ रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए, आप देखते रहिए D D news.
साल बरस और सदी नहीं, एक युग गुजर जाएगा। उम्र न पूछो वंडर की, जब फर्क नजर आएगा। वंडर सीमेंट, फर्क नजर आएगा।
मैं क्या जी सब जानते हैं, जहां दिखे मारियो, अपना समझ के खा लियो।
चुलबुलापन जिसकी हर बात में घुल जाए।
मेरी जैसी मेरी अपनी पताका।
पताका चाय, गजब का स्वाद।
लाइफ में फाइनेंशियल आजादी के लिए एन पी एस जरूरी है। रिटायरमेंट में फाइनेंशियल आजादी रहे जारी, एन पी एस से आज ही करें तैयारी। एन पी एस जरूरी है।
मौसम को अपने पैशन के बीच जो नहीं आने देते, मैं उनका फैन हूं। मेरी तरह एस बी आई भी आपका फैन है, इसलिए एस बी आई आपके लिए थोड़ी एक्स्ट्रा मेहनत करता है। तो excellent customer service, assistance to M S M Es और टेक्नोलॉजी ड्रिवन बैंकिंग सॉल्यूशंस। घर छोड़ दूं, एस बी आई बदल रहा है क्योंकि हम एक बदलते देश के फैन हैं। एस बी आई, देश का फैन।
सीमा पर देश की रक्षा करते जवानों की दिवाली सूनी ना हो, इस बात को ध्यान में रखते हुए पीएम मोदी ने इस साल भी देश के जवानों के साथ मनाई दिवाली।
पापा मोदी जी के साथ।
मेरा बच्चा।
जानते हैं मोदी जी कि त्योहार में हम तो नहीं जा पाते बेटे के पास, इसलिए वही चले जाते हैं परिवार बन के उसके पास। सच कहूं, हम सब है मोदी का परिवार।
मेरा भारत मेरा परिवार।
गोल्डी छोले मसाले, जहां जाएं रिश्ते बनाएं,
जहां जाए रिश्ते बनाए, गोल्डी मसाले।
साल बरस और सदी नहीं, एक युग गुजर जाएगा। उम्र न पूछो वंडर की, जब फर्क नजर आएगा। वंडर सीमेंट, फर्क नजर आएगा।
और ब्रेक के बाद आपका फिर से स्वागत है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सेमीकंडक्टर विनिर्माण से जुड़े करीब सवा लाख करोड़ रुपए के तीन बड़े प्रोजेक्ट्स का आज शिलान्यास किया। इसमें गुजरात के धोलेरा और साणंद के साथ ही असम के मोरीगांव में सेमीकंडक्टर फैसिलिटी शामिल है। पीएम ने कहा कि वे देशवासियों को इस अहम पहल के लिए बधाई देते हैं। उन्होंने कार्यक्रम में ताइवान के साथियों के वर्चुअल रूप से शामिल होने पर भी खुशी जाहिर की।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने India's Techade chips for Viksit Bharat कार्यक्रम में गुजरात और असम में तीन सेमीकंडक्टर सुविधाओं का शिलान्यास किया। इन परियोजनाओं की कुल लागत लगभग सवा लाख करोड़ रुपए है, जो भारत को सेमीकंडक्टर उत्पादन का एक ग्लोबल हब बनाने में मदद करेगी। प्रधानमंत्री ने कहा कि चिप मैन्युफैक्चरिंग सिर्फ एक उद्योग नहीं है, बल्कि ये विकास का वो दरवाजा खोलती है जो असीम संभावनाओं से भरा हुआ है। इस क्षेत्र में न सिर्फ भारत में रोजगार के नए अवसर आने वाले हैं, बल्कि तकनीकी उन्नति के क्षेत्र में भी बड़ी प्रगति होने वाली है।
चिप मैन्युफैक्चरिंग सिर्फ एक इंडस्ट्री मात्र नहीं है, ये विकास का वो द्वार खोलती है जो असीम संभावनाओं से भरा हुआ है। इस सेक्टर से ना सिर्फ भारत में रोजगार के नए अवसर बनते वाले हैं, बल्कि टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट्स के क्षेत्र में भी बड़ी प्रगति होने वाली है। आज दुनिया भर की सेमीकंडक्टर चिप के पीछे जो डिजाइन है और उस डिजाइन के पीछे का जो दिमाग है, वो दिमाग अधिकांश भारत के युवा का ही है। इसलिए आज जब भारत सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग के क्षेत्र में आगे बढ़ रहा है, तो हम टैलेंट इकोसिस्टम की इस साइकिल को एक प्रकार से कंप्लीट कर रहे हैं।
पीएम मोदी ने पूर्व की सरकारों पर सेमीकंडक्टर क्षेत्र के विकास की उपेक्षा करने का आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि इसके विनिर्माण के बारे में साठ के दशक में ही विचार किया गया था, लेकिन पहले की सरकारों की कमजोर इच्छा शक्ति की वजह से इसकी अनदेखी की गई।
भारत ने सबसे पहले साठ के दशक में सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग का सपना देखा था, इस बारे में सोचा था, लेकिन इस सपने के बाद भी, इस सोच के बाद भी तब की सरकारें उन अवसरों का लाभ नहीं ले पाई। वो लोग भारत की गरीबी की आड़ में आधुनिक जरूरत के ऐसे हर इन्वेस्टमेंट को नजरअंदाज करते रहे।
वो हजारों करोड़ के घोटाले कर लेते थे, लेकिन सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग पर हजारों करोड़ रुपए इन्वेस्ट नहीं कर पाए। ऐसी सोच के साथ किसी देश का विकास नहीं हो सकता। इसलिए हमारी सरकार फॉरवर्ड लुकिंग सोच और फ्यूचरिस्टिक अप्रोच के साथ काम कर रही है।
पीएम ने कहा कि भारत मौजूदा समय में वैश्विक आपूर्ति श्रृंखला में अपनी उपस्थिति के लिए चौतरफा काम कर रहा है। उन्होंने कहा कि सरकार के प्रयासों से युवाओं का आत्मविश्वास बढ़ेगा और इससे वे अपने देश का भाग्य बदल देंगे। प्रधानमंत्री मोदी ने इक्कीसवीं सदी को प्रौद्योगिकी से चलने वाला समय बताया और कहा कि इलेक्ट्रॉनिक चिप के बिना इसकी कल्पना नहीं की जा सकती।
दो हज़ार तीस तक एक ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर का जो उद्योग है वो वैश्विक रूप से सेमीकंडक्टर का होगा, जिसमें भारत एक अग्रणी भूमिका निभाएगा, एक बड़े खिलाड़ी के रूप में भूमिका निभाएगा। दो हज़ार चौबीस के दिसंबर तक यहां से पहली चिप जो है बनकर तैयार हो जाएगी। तो इस प्रकार से भारत अब एक बड़े खिलाड़ी के रूप में उभरेगा, उभरेगा क्योंकि यहां पर जिस प्रकार से टैलेंट है, जिस प्रकार से यहां की जो मैन पावर है वो पूरी दुनिया में मानी जाती है। कैमरामैन भार्गव के साथ चंद्रशेखर, D D news, Dholera.
तो बहुत ही महत्वपूर्ण आज का ये कार्यक्रम और आज हम इसी विषय पर चर्चा करेंगे और हमारा जो विशेष है वो इसी से जुड़ा हुआ है, भारत बनेगा सेमीकंडक्टर का ग्लोबल हब। जी हां, ये एक बहुत विजनरी एक विजन है कि भारत किस तरह से सेमीकंडक्टर का एक ग्लोबल हब बनेगा, उस दिशा में हम कैसे आगे बढ़ेंगे, भारत की जो वर्तमान स्थिति है उस स्थिति को देखते हुए हम भविष्य में कैसे ग्लोबल हब के तौर पर खुद को स्थापित कर पाएंगे, यही हमारा आज का विशेष है। और इस पर बातचीत करने के लिए एक बहुत ही खास मेहमान इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं। हमारे साथ प्रसून शर्मा जी हैं जो कि संस्थापक और सी ई ओ हैं डब्ल्यू यू एस के। प्रसून जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। और प्रसून जी, सबसे पहले तो यही कि देखिए, प्रधानमंत्री ने आज शिलान्यास किया, इससे पहले भी आ, आ, जो गुजरात में इस तरह के एक फैसिलिटी की शुरुआत की गई थी ओमिक्रॉन की, उसके बाद से मेरा सवाल ये प्रसून जी कि चाहे वो ताइवान की बात हो, दक्षिण कोरिया की बात हो, चीन की बात हो, इन तमाम देशों को लगभग लगभग दस साल बीस साल लग गए अभी की स्थिति में पहुंचने में। भारत, जैसा कि प्रधानमंत्री ने कहा कि साठ के दशक में इसकी शुरुआत हुई थी, लेकिन किसी न किन्हीं न किन्हीं वजहों से इसमें देरी होती गई। अब जबकि ये सरकार बहुत ही गंभीर है इसको लेकर, हम कब तक इन देशों की तरह या फिर इससे आगे भी बढ़ बढ़ पाने में हम कामयाब हो पाएंगे?
जी, पहली बात तो ये सभी देशवासियों के लिए गर्व का समय है। ये एक तरह से इंडस्ट्रियल क्रांति की तरह इसको देखा जाना चाहिए। या ये सिर्फ इकोनॉमिक नहीं, ये पूरा जियो पॉलिटिक्स और जियो इकोनॉमिक्स और पूरा ग्लोबल टेक्नोलॉजी नैरेटिव को शेप करेगा ये।
जी।
और रही बात भारत कब तक, जो हमारी स्पीड है, अगर आप देखिए दो साल में इतना तेज इसमें जो प्रोग्रेस हो रही है, और ये एक कॉम्प्रिहेंसिव नीति है, ना सिर्फ चिप, हमने अभी ए आई का भी दस हजार करोड़ का एक आ, मिशन तैयार किया है। तो ये एक बहुत बड़ी कॉम्प्रिहेंसिव नीति है और मुझे लगता है जैसे आज जो बताया गया कि इसी साल पहली चिप बन जाएगी और दूसरे प्लांट्स में अगले साल बन जाएगी, तो ये बहुत ही सशक्त नेतृत्व की जरूरत थी और बहुत ही स्ट्रॉन्ग लीडरशिप और लीडरशिप will की जरूरत थी। इस इंडस्ट्री में हमने ये पांचवा या छठवां अटेम्प्ट करके स्टार्ट किया है, तो अब लगता है कि ये जल्द ही अगले दो से तीन साल में ये काफी तेज इंप्रूवमेंट इसमें होगा। और अगर आप देखिए जो रिलेटिव इंडस्ट्रीज है, जैसे हम मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग में अब दुनिया भर में ऑलमोस्ट टॉप पे आए हैं, तो अगर उससे रिलेटेड जो चिप्स है अगर भारत में बनेगी तो उसकी कॉस्ट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग बहुत कम हो जाएगी।
हम्म हम्म ठीक है।
और ऐसे ही ना सिर्फ हमारे कंज्यूमर गुड्स में, आप देख लीजिए डिफेंस में या साइबर सिक्योरिटी में हमारे जो ड्रोन्स बन रहे हैं, या अब साइबर अटैक्स के रिलेटेड जो इक्विपमेंट चाहिए उसमें भी चिप चाहिए।
हम्म
तो जीवन के हर परिप्रेक्ष्य में, इवन आप ये टीवी देख रहे हैं इसमें भी चिप है, जो ट्रांसमिशन हो रहा है इसमें भी चिप है, बच्चों के टॉयज में चिप है, आपके वॉशिंग मशीन या हर कंज्यूमेबल गुड्स में कहीं ना कहीं चिप का रोल रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म
तो जैसे प्रधानमंत्री जी कह रहे हैं ये सिर्फ एक इंडस्ट्री नहीं है, ये एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है, ना सिर्फ भारत और भारतीयों के लिए, पूरे विश्व के लिए, और पूरा विश्व भारत को देख रहा है।
हम्म हम्म बिल्कुल, इंडस्ट्री फोर पॉइंट ओ के लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। ऐसे में प्रसून जी, मेरा सवाल कि चाहे वो चिप डिजाइनिंग की बात हो, आ, उसके मैन्युफैक्चरिंग की बात हो, उसके पैकेजिंग की बात हो, इन तमाम सेक्टर्स में, इन तमाम एस्पेक्ट्स में स्किल्ड मैन पावर तो है हमारे पास, लेकिन स्किल्ड मैन पावर की ज़रूरत है, तभी हम इसमें आगे बढ़ पाएंगे। क्या वो स्किल्ड मैन पावर किस तरह से हम उसे ट्रेन करेंगे ताकि हम ग्लोबल हब में एक ग्लोबल हब के तौर पर खुद को स्टैब्लिश कर सकें?
जी, पहली बात, हमारे देश में ऑलरेडी हर साल दो हज़ार चिप का डिजाइन भारत में ही होता है, भारत के इंजीनियर ही करते हैं।
हम्म
और रही बात जो बाकी जो सप्लाई चेन है, चाहे टेस्टिंग है या फैब्रिकेशन है, तो उसका हमारे पास ऑलरेडी एक खाका भारत सरकार ने बनाया है।
हम्म
जैसे आई I T Gandhinagar में एक रिसर्च सेंटर खोला गया है, वो ना सिर्फ ट्रेनिंग दे रहा है, वो I P R related issues को भी, चिप रिलेटेड इश्यूज को भी फोकस कर रहा है।
हम्म
ऐसे चार से पांच सेंटर बनाए गए हैं।
ओके।
और अगर आप देखिए सारे जो मेन इंस्टीट्यूशंस हैं उनको इस मिशन के साथ जोड़ा गया है।
हम्म
अगर इस प्रोग्राम में भी आप देखिएगा कि साठ हजार युवा जुड़े थे भिन्न भिन्न you know universities से और उससे, और एक यूनिवर्सिटी जो ट्राइबल यूनिवर्सिटी है उसने तो सेमीकंडक्टर का डिप्लोमा भी लॉन्च किया प्रधानमंत्री के प्रोग्राम के दौरान।
हम्म
तो इसमें हमारी जो सप्लाई चेन है वो हमारी स्ट्रेंथ है, हमारे जो यंग इंजीनियर्स हैं वो केपेबल हैं, उनको अगर रियल प्रोजेक्ट्स मिलेंगे और खासकर जैसे आई आई टीज़ और ये इंस्टीट्यूशंस हैं उनको ऑलरेडी एक्सेस दिया गया है जी पी यूज़ या उसका, और फैब्रिकेशन का भी अगर उनको एक्सेस मिलता है तो मेरे ख्याल से टैलेंट की कोई दिक्कत भारत में तो नहीं होगी।
ठीक है।
हमारा युवा बहुत टैलेंटेड है।
हम्म प्रसून जी, एक और सवाल ये आता है कि जो जिस तरह से प्रधानमंत्री ने और केंद्र सरकार ने पी एल आई स्कीम की शुरुआत की है कि चाहे वो निवेशक जो आए या भारत के हों या फिर बाहर के, वो आए, आप इसमें निवेश करें और इसके लिए पी एल आई की स्कीम हम आपके लिए दे रहे हैं कि आप जितना प्रोडक्शन करेंगे उतना हम आपको इंसेंटिव देंगे। ये जो कदम है वो कितना महत्वपूर्ण आप इसे मानते हैं?
जी, बहुत महत्वपूर्ण है। अगर आप देखिए हमारे जब हमने ये लॉन्च किया था पी एल आई स्कीम, बाकी तकरीबन तीन देश या समूह जैसे यूरोपियन यूनियन ने भी लॉन्च किया था, पर भारत का एक सबसे बड़ा अट्रैक्शन है उसकी खुद की डोमेस्टिक मार्केट।
हम्म हम्म
हमारी डोमेस्टिक मार्केट बहुत बड़ी है, इसलिए ये पी एल आई जो भी ये कंपनीज है, अगर आप देखिए चाहे ताइवान तकरीबन अस्सी परसेंट उसको ओन करता है, और ताइवान की जो इंडस्ट्रीज है बानवे परसेंट ऑफ जो नैनो टेन नैनो से नी, नीचे की चिप्स है वो मैन्युफैक्चर कर रहे हैं। सभी जो लीडिंग इंडस्ट्रीज हैं वो भारत में ऑलरेडी आ चुकी हैं, उनको ये दोनों दिख रहा है।
हम्म हम्म
और अगर आप इस साल की बात करिए तो तकरीबन पाँच सौ अस्सी बिलियन का सेल्स हुई है चिप की, तो ये इतना बड़ा मार्केट है ग्लोबली, और भारत का मार्केट भी तकरीबन सौ बिलियन के आसपास अगले दो से तीन दिन आ, तीन आ, साल में होगा।
हम्म
तो हमारा पी एल आई स्कीम बहुत अट्रैक्टिव है इंडस्ट्रीज के लिए, क्योंकि हमारे पास टैलेंट है, हमारे पास मार्केट है, हमारे पास सर्विस इंडस्ट्री है और हमारे पास एक्सेस है, जैसे हम एफ टी एस कर रहे हैं ग्लोबल सप्लाई के लिए।
बिल्कुल। हम्म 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 एक
तो ये एक पूरा कॉम्प्रिहेंसिव इकोसिस्टम हम दे रहे हैं।
एक आखिरी सवाल प्रसून जी कि जिस तरह से चाइना प्लस वन एक स्ट्रेटजी है इंटरनेशनल रिलेशन में कि अब जो कंपनियां जो पहले चाइना में निवेश करना चाह रही थी, अब कोविड के दौरान और पोस्ट कोविड के बाद से जो स्थितियां पैदा हुई उसके बाद से वो एक ऐसा डेस्टिनेशन ढूंढ रही हैं जहां कि वो अपना काम कर सके अच्छे से, आसानी से, शांतिपूर्वक। उसमें भारत बाजी मार गया और जैसा कि आपने कहा भी कि बहुत सारी कंपनियां यहां पे निवेश करने को इच्छुक हैं और निवेश कर भी रही हैं। ऐसे में सेमिकॉन के क्षेत्र में जो कंपनीज आ रही हैं, कैसे उसको देखते हैं?
जी बिल्कुल, क्योंकि ये इंडस्ट्री तकरीबन एक दशक लग जाता है इस इंडस्ट्री को मैच्योर होने में।
हम्म हम्म
तो ये जो जितने भी ग्लोबल टेक लीडर्स हैं ये देख रहे हैं कि भारत की जो सशक्त सरकार है और लीडरशिप है ये लंबे समय तक रहेगी और प्रोत्साहित करती रहेगी। तो भारत ऑलरेडी उसमें काफी आगे है, और मुझे लगता है कि चाइना प्लस की जगह भारत अकेला ही इसका दस से पंद्रह परसेंट मार्केट अगले तीन से पांच साल में इसको ग्रैब करेगा।
बिल्कुल बिल्कुल। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया प्रसून जी हमारे साथ जुड़ने के लिए और इस महत्वपूर्ण विषय पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। प्रसून शर्मा जी हमारे साथ जुड़े हुए थे। बढ़ेंगे आगे, रखेंगे एक बहुत ही छोटे से ब्रेक के लिए। आप देखते रहिए D D news.
साल बरस और सदी नहीं, एक युग गुजर जाएगा। उम्र न पूछो वंडर की, जब फर्क नजर आएगा। वंडर सीमेंट, फर्क नजर आएगा।
चुलबुलापन जिसकी हर बात में भूल जाए।
मेरी जैसी मेरी अपनी पताका।
पताका चाय, गजब का स्वाद।
जैसे कि आप देख सकते हो कि भारी मात्रा में भीड़ इकट्ठा हुई है यहाँ।
वो वो वो
आपकी आंखों को हर जगह अपनी बेटी नजर आती है। पता नहीं हमारे बच्चे कहाँ होंगे।
कैसे भी हो वापस लाएगा वो, भरोसा रखो।
माँ, मैंने कहा था ना, कैसी भी सिचुएशन हो मोदी जी हमें घर ले आएंगे। वॉर रुकवा दी पापा और फिर हमारी बस निकाली पापा।
देखा, चाहे दो देशों का संघर्ष हो या कोई आपदा, जो रक्षा करे हमारी सात समंदर पार, वो है हमारा परिवार।
हम करते हैं उनसे बेहद प्यार।
मेरा भारत मेरा परिवार।
गोल्डी छोले मसाले, जहां जाएं रिश्ते बनाए,
जहां जाए रिश्ते बनाए गोल्डी मसाले।
टेक स्टार्टअप सॉलिड था, प्लान था कड़क, करना था समथिंग ग्रेट, पर शुरू से प्रॉब्लम्स ने घेरा यूं कि बिजनेस हुआ अपना लमलेट। बिजनेस गुरु की जरूरत थी खास, सीधे गए एसबीआई स्टार्टअप ब्रांच पे तो
खुल गया success.
Startup advisory and support S B I startup branch पे।
लेट हो गया आज तो।
अरे बेटा नाश्ता तो करते जाओ।
मम्मा फिर से वही बोरिंग नाश्ता।
अच्छा
मम्मा, तुम्हारा ही घास फूस वाला नाश्ता मुझे नहीं करना है। वैसे भी ऑफिस के बाहर क्या मस्त पकौड़े वाला है, अब से मेरा नाश्ता वही होगा।
क्या भैया, जब देखो टीवी देखते रहते हो, कभी तो वर्कआउट कर लिया करो।
अरे ये वर्कआउट करके समय खराब क्यों करना है? टीवी पर नई वेब सीरीज आई है, आजा बैठकर देखते हैं।
आप ही देखो।
पागल।
कब तक इस सायरन को अनसुना करते रहेंगे? भागदौड़ भरी जिंदगी, बिगड़ती हुई जीवन शैली और अनुचित खानपान देता है कैंसर से लेकर हृदय रोग, डायबिटीज, ब्लड प्रेशर, अनिद्रा जैसी कई गैर संक्रामक बीमारियों को निमंत्रण। आज ही शराब और धूम्रपान से नाता तोड़िए। एक लंबी और स्वस्थ जिंदगी के लिए शारीरिक गतिविधियों को अपनाइए, मौसमी फल और सब्जी खाइए। सेहत से खिलवाड़ की नहीं कोई माफी, बाकी समझदार को है इशारा काफी।
हाय।
ओहो पू, इतने सालों बाद कैसे याद आ गया?
सबके सब पंटर एक साथ।
और क्या चल रहा है आजकल?
डिजिटल मार्केटिंग की ऑनलाइन क्लासेस लेती हूँ।
यार मेरा तो तुम लोग जानते हो, जैसे तैसे कॉलेज पास किया, फिर मैंने कंप्यूटर रिपेयरिंग स्किल सीखी।
भाई मैं तो कुश्ती करता हूँ और अब देश के लिए ओलंपिक में गोल्ड लाना है।
यार मेरा दिल्ली में स्टार्टअप है।
विकसित भारत के विजन को लेकर देश की अमृत यात्रा का नेतृत्व हमारे युवा ही कर रहे हैं।
युवाओं ने देश का मान बढ़ाया है, एन ई पी ने जिसे सजाया है,
अपने कौशल को फैलाया है, नए रोजगार को पाया है। अमृत काल की ये आंधी है, मोदी सरकार की गारंटी है।
और ब्रेक बाद आपका फिर से स्वागत है। मोदी सरकार ने राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र से जुड़ा एक अहम फैसला लिया है। पीएम मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल की बैठक में तय किया गया कि राष्ट्रीय राजधानी में मेट्रो के दो नए कॉरिडोर बनाए जाएंगे। दिल्ली मेट्रो के चौथे फेज के प्रोजेक्ट के तहत एक कॉरिडोर लाजपत नगर से साकेत जी ब्लॉक तक का होगा और दूसरा इंद्रप्रस्थ से इंद्रलोक तक बनाया जाएगा।
दिल्ली वालों के लिए बड़ी खबर है। मोदी सरकार ने दिल्ली में मेट्रो के दो नए कॉरिडोर बनाने को मंजूरी दी है। एक कॉरिडोर लाजपत नगर से साकेत जी ब्लॉक तक का होगा और जबकि दूसरा इंद्रप्रस्थ से इंद्रलोक तक बनाया जाएगा। लाजपत नगर से साकेत जी ब्लॉक तक आठ दशमलव चार किलोमीटर का मेट्रो कॉरिडोर बनाया जाएगा। इसमें आठ स्टेशन होंगे और ये पूरी एलिवेटेड लाइन होगी, जबकि इंद्रप्रस्थ से इंद्रलोक लाइन बारह दशमलव चार किलोमीटर लंबी होगी। इसमें करीब ग्यारह दशमलव चार किलोमीटर लंबा हिस्सा एलिवेटेड होगा और करीब एक किलोमीटर का हिस्सा अंडरग्राउंड होगा। इस पूरे कॉरिडोर में दस स्टेशन होंगे। इनमें नौ स्टेशन एलिवेटेड होंगे और एक अंडरग्राउंड स्टेशन होगा।
लाजपत नगर से साकेत जी ब्लॉक के लिए आठ पॉइंट चार किलोमीटर लगभग मेट्रो लाइन है। ये इसके आठ स्टेशन होंगे। ये सारी एलिवेटेड मेट्रो लाइन रहेगी। और दूसरी है इंद्रलोक से इंद्रप्रस्थ तक, ये भी बारह पॉइंट तीन सात सात लगभग बारह पॉइंट चार किलोमीटर मेट्रो लाइन इंद्रलोक से इंद्रप्रस्थ तक बनेगी। इसमें अंडरग्राउंड जो है वो लगभग ग्यारह पॉइंट चार और एलिवेटेड एक किलोमीटर के लगभग बनेगी।
इन दोनों मेट्रो कॉरिडोर को बनाने में कुल आठ हजार चार सौ करोड़ रुपए का खर्च आएगा। इनका काम मार्च दो हज़ार उनतीस तक पूरा कर लिया जाएगा।
आठ हज़ार चार सौ करोड़ रुपया कुल खर्च होगा, उसमें से एक हज़ार पाँच सौ सैंतालीस करोड़ रुपया भारत सरकार व्यय करेगी, चार हज़ार तीन सौ नौ करोड़ रुपया जायका से ऋण लिया जाएगा और यू टी सरकार के माध्यम से एक हज़ार नौ सौ सतासी करोड़ रुपया खर्च होगा।
तीन सौ तैंतीस करोड़ रुपया डी एम आर सी अपने इंटरनल एक्रूअल से खर्च करेगी और पी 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 मोड पर एक सौ पचानवे करोड़ रुपया रेज किया जाएगा।
इस समय एन सी आर में लगभग चार सौ सत्ताईस किलोमीटर तक दिल्ली मेट्रो का नेटवर्क फैला है। दिल्ली मेट्रो अब दुनिया में सबसे बड़े मेट्रो नेटवर्क में से एक है। साल दो हज़ार उन्नीस में भी मेट्रो के तीन नए कॉरिडोर एरोसिटी, तुगलकाबाद, आर के आश्रम मार्ग, जनकपुरी पश्चिम और मजलिस मार्ग मौजपुर को मंजूरी दी गई थी, जिन पर काम साल दो हज़ार छब्बीस तक पूरा हो जाएगा। Shailendra Mishra, D D News, Delhi.
और नागरिकता संशोधन कानून को लागू करने के बाद से लगातार विपक्षी सदस्यों की तरफ से भ्रम की स्थिति पैदा की जा रही है, लेकिन सच्चाई कुछ और है। सच्चाई ये है कि नागरिकता संशोधन कानून हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी और ईसाई समुदायों के लोगों को आशा की एक नई किरण देने का काम करेगा, जो कि पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश में धर्म के आधार पर उत्पीड़न का सामना करने के बाद भारत आ गए हैं। सरकार ने कई बार दोहराया भी है कि ये कानून भारत में किसी भी अल्पसंख्यक के खिलाफ नहीं है और प्रत्येक भारतीय नागरिक के अधिकारों की समान रूप से रक्षा की जाएगी। और हम आपको लगातार ग्राफिक्स के जरिए बता रहे हैं कि ये कानून है क्या, किस तरह से ये नागरिकता देने का कानून है बल्कि नागरिकता छीनने का कानून नहीं है, जिसको लेकर भ्रम की स्थिति पैदा की जा रही है विपक्षी सदस्यों की तरफ से। बढ़ेंगे आगे, रुकेंगे एक और छोटे से ब्रेक के लिए। आप देखते रहिए D D News.
साल बरस और सदी नहीं, एक युग गुजर जाएगा। उम्र न पूछो वंडर की, जब फर्क नजर आएगा। वंडर सीमेंट, फर्क नजर आएगा।
दीदी, नौकरी लग गई।
अरे वाह, बधाई हो। तो अब तो ढेर सारी शॉपिंग। हम्म?
हाँ दी, नया मोबाइल।
अरे रुको शहजादे, सैलरी से पहले खर्चे।
इंस्टेंट लोन भी तो मिलता है।
पहले बजट बनाना सीखो, फिर खर्च करो।
पर दी,
देखो, कमाई का एक हिस्सा हमेशा बचाना चाहिए, लेकिन पार्टी देने से नहीं बचोगे तुम।
हाँ दी, पार्टी मेरी, बजट तुम्हारा।
अच्छा।
आर बी आई कहता है,
सही वित्तीय बर्ताव करे आपका बचाव।
मैं क्या जी सब जानते हैं, जहां दिखे मारियो, अपना समझ के खा लियो।
लाइफ में फाइनेंशियल आजादी के लिए एन पी एस जरूरी है। रिटायरमेंट में फाइनेंशियल आजादी रहे जारी, एन पी एस से आज ही करें तैयारी। एन पी एस जरूरी है।
तेज गर्मी के दौरान दूसरों को मदद करना हमारी नैतिक जिम्मेदारी है। घर या ऑफिस में आते विक्रेता या वितरण कर्मियों को पानी पिलाएं। बाहर काम करने वालों के लिए घर या इमारत के बाहर पानी के मटके और ग्लास रखें। व्यक्ति या संस्थाएं पानी, छाछ या शरबत के प्याऊ बनाएं। आप टोपी, जूते, छाते इत्यादि का वितरण भी कर सकते हैं। धूप में सफर करते लोगों पे पानी का छिड़काव उनकी यात्रा को आरामदायक बनाएगा। लोगों को गर्मी से शरण लेने के लिए छाया वाली जगह बनाएं। पशु पक्षियों के जलपान के लिए मिट्टी के पात्रों का स्थापन करें। आपकी सहाय गर्मियों में राहत लाए। N D M A एवं आई I P H G द्वारा जनहित में जारी।
गोल्डी छोले मसाले, जहां जाएं रिश्ते बनाएं।
जहां जाए रिश्ते बनाए गोल्डी मसाले।
आज मेरे पापा भारत फर्नीचर की फैक्ट्री खोल रहे हैं। वाह पापा, बधाई हो।
बेटा बधाई मुझे नहीं, प्रधानमंत्री जी को दो, जो स्टैंड अप इंडिया जैसी योजना देकर हम वंचितों को खड़ा कर दिया, सम्मान से भर दिया।
हाँ पापा, सैचुरेशन का जमाना है अब। सिर्फ इसी गांव का नहीं, हर गांव के वंचितों का हर बच्चा स्कूल जाता है अब, छात्रवृत्ति पाता है।
डी बी टी ने अन्याय से बचाया है, शोषित को सम्मान दिलाया है।
सैचुरेशन ने हौसला बढ़ाया है, अंत्योदय का प्रकाश फैलाया है, वंचित वर्ग की साथी है, मोदी सरकार की गारंटी है।
पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी और उनके भाई स्वप्न बंदोपाध्याय की तकरार अब खुलकर सामने आ गई है। खुद उनके भाई ने ही ममता सरकार की टिकट बंटवारे के फैसले पर क्वेश्चन मार्क, प्रश्न चिन्ह खड़ा कर दिया है। स्वप्न बंदोपाध्याय हावड़ा सीट से मैदान में उतरने के इच्छुक थे, पर उन्हें सीट नहीं मिली, जिसके बाद ये तकरार सामने आई है।
लोकसभा चुनाव को लेकर देश में सभी राजनीतिक दल अपनी तैयारियों में जुटे हैं, लेकिन पश्चिम बंगाल में टी एम सी पार्टी के अंदर असंतुष्टि धीरे धीरे अपने चरम पर पहुंच रही है। मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के परिवार के सदस्य ही अब उनके खिलाफ खड़े हो गए हैं। ममता बनर्जी और उनके भाई स्वप्न बंदोपाध्याय की तकरार खुलकर सामने आ गई है। टी एम सी के अंदर बगावत के सुर बुलंद होने लगे हैं। खुद उनके भाई ने ही ममता सरकार की टिकट बंटवारे के फैसले पर प्रश्न चिन्ह खड़ा कर दिया है। ममता सरकार पार्टी के अंदर अपनों की आवाज कुचलने में लगी है। ममता बनर्जी ने पलटवार करते हुए अपने भाई को लालची बताया और कहा कि अब भाई से सारे रिश्ते नाते खत्म हो गए। स्वप्न बंदोपाध्याय हावड़ा सीट से मैदान में उतरने के इच्छुक थे, लेकिन उन्हें सीट नहीं मिली। भाजपा ने इसे फैमिली ड्रामा करार दिया और कहा कि ममता बनर्जी चाहे जो कर लें, पश्चिम बंगाल से उनकी विदाई तय है।
ममता बनर्जी के ऐसी नाटक हम पिछले बारह साल से देखते आए हैं। जब भी कोई विपदा आती है, ममता बनर्जी सबको छोड़ देती है, यही कारण है। अभी नया नाटक चल रहा है, इसका नाम है भाई क्यों अपना नहीं। ये नाटक ममता बनर्जी की कंपनी की तरफ से नया पेशकश है। आप देखिए, मजा लीजिए, ताली बजाइए। और क्या।
इस सब बातों में हम लोगों को कोई, कोई दिलचस्पी नहीं है, जनता का भी कोई आग्रह नहीं है। एक पारिवारिक मेलोड्रामा है। पश्चिम बंगाल की जनता अभी किसी भी हालत से तृणमूल से छुटकारा चाहते हैं और तृणमूल का विदाई निश्चित है। यह सेटल फैक्ट है, कोई इसको अनसेटल नहीं कर सकते।
लोकसभा चुनाव से ठीक पहले पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी से अपना कुनबा ही नहीं संभल पा रहा है। एकला चलो का नारा देने वाली ममता बनर्जी खुद अकेली पड़ती नजर आ रही हैं। Bureau report, D D news.
राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू तीन दिवसीय मॉरिशस यात्रा पर हैं। यात्रा के दौरान भारत और मॉरिशस के बीच चार समझौता ज्ञापनों पर हस्ताक्षर किए गए हैं।
भारत और मॉरिशस के बीच चार समझौता ज्ञापनों पर हस्ताक्षर किए गए हैं। वित्तीय सेवाओं, सिविल सेवाओं, कराधान और जांच एजेंसियों से संबंधित क्षेत्रों में समझौता ज्ञापन पर दस्तखत हुए हैं। इन समझौते से सदियों से कायम दोनों देशों के बीच प्रगाढ़ होते रिश्तों को नया आयाम मिला है।
Several important M O Us were exchanged in the presence of Honorable President and the Prime Minister of Mauritius. Uh, these M O Us capture, uh, various segments of our bilateral cooperation across different domains such as public administration, avoidance of double taxation, financial services, and good governance.
Bharat और मॉरिशस के बीच मॉरिशस की नेशनल असेंबली में प्रतिनिधि मंडल स्तर की वार्ता हुई। ये बैठक राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू और मॉरिशस के प्रधानमंत्री की उपस्थिति में आयोजित की गई थी। बैठक के दौरान राष्ट्रपति और मॉरिशस के प्रधानमंत्री ने संयुक्त रूप से भारत समर्थित चौदह लघु विकास परियोजनाओं और भारत द्वारा वित्त पोषित नई फोरेंसिक विज्ञान प्रयोगशाला की आधारशिला का भी इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से उद्घाटन किया।
The visit of, uh, Honorable President to Mauritius reflects the growing expanse of long-standing and trusted partnership between India and Mauritius. The visit reinforces the positive, continuing positive momentum and trends in our special relationship, and it also signals our shared and strong commitment to further intensify our relations with this important partner.
इससे पहले राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने मॉरिशस में अपनी यात्रा के तीसरे दिन अप्रवासी घाट का दौरा किया। यहां उन्होंने श्रद्धांजलि भी अर्पित की। यह यूनेस्को की विश्व धरोहर में शामिल है। ये उपनिवेशवाद के युग की भी याद दिलाता है। अप्रवासी घाट पर एक विशेष संग्रहालय भी है।
और यहां रुकेंगे एक और छोटे से ब्रेक के लिए। आप देखते रहिए D D news.
साल बरस और सदी नहीं, एक युग गुजर जाएगा। उम्र न पूछो वंडर की, जब फर्क नजर आएगा। वंडर सीमेंट, फर्क नजर आएगा।
क्यू आर कोड स्कैन करो, पांच हजार का कैशबैक पाओ। वाह, दिन बन गया।
यू पी आई पिन एंटरिंग सिर्फ पैसे भेजने के लिए है।
आर बी आई कहता है,
जानकार बनिए, सतर्क रहिए।
आयुष्मान भव।
दादी
आयुष्मान भव।
आयुष्मान भव।
दादा दादी हमें आशीर्वाद देते हैं, आयुष्मान भव कहते हैं, लेकिन दादा दादी को आयुष्मान कौन कहता है? हाँ, मोदी जी। आयुष्मान भारत कार्ड देकर किसी का घुटनों का, किसी की आंखों का ऑपरेशन कराकर, पांच लाख का मुफ्त इलाज कराकर। दादा दादी मजबूत तो परिवार मजबूत। Thank you Modi ji.
Ayushman Bharat, स्वस्थ भारत, मोदी सरकार की guarantee.
With summer temperatures exceeding forty degrees Celsius, cooler homes is a matter of survival, not just comfort. We all can use cost-effective cooling methods like solar reflective white paint, cool roof technology, airlight and cross-ventilation, hollow bricks, thermocol insulation, keeping haystacks or growing vegetation on roofs to beat the heat. If you are constructing a new building, use cavity wall technology instead of regular walls. Lattice walls and louvered openings allow maximum airflow while blocking the heat. Use natural materials like lime or mud to coat walls. Avoid glass if possible. Growing local trees around your home, green walls using creepers and indoor plants can help beat the heat. Consult an expert before implementation. Live cool. There's no place like home. Issued in public interest by N D M A and I I P H G.
समय पर अपने एडवांस टैक्स का भुगतान करने से आप देश में कई परिवर्तन ला सकते हैं, जैसे कि आपके टैक्स से बनी ये मेट्रो जो विशाल जैसे कई लोगों की उनके कार्यस्थल तक समय पर पहुंचने में मदद करती है। गांव शहर में उभरती कंपनियां जिनसे सविता जैसे अनेक युवा और युवतियों को रोजगार मिलता है। हर जिले में बने आधुनिक स्कूल जिससे सुनीता जैसे कई बच्चे चांद पर पहुंचने का सपना देखते हैं। देश की प्रगति को गति देना आपके ही हाथों में है, क्योंकि बनेगा तो ही बढ़ेगा इंडिया। अपने एडवांस टैक्स की आखिरी किश्त पंद्रह मार्च दो हज़ार चौबीस तक जमा करें, जिससे आप भी देश के विकास में भागीदार बनेंगे। अधिक जानकारी के लिए W W W dot income tax dot G O V dot in पर लॉग इन करें।
प्रत्येक आयकरदाता एक राष्ट्र निर्माता।
जैसे कि आप देख सकते हो कि भारी मात्रा में भीड़ इकट्ठा हुई है यहाँ।
वो वो वो
आपकी आंखों को हर जगह अपनी बेटी नजर आती है, पता नहीं हमारे बच्चे कहाँ होंगे।
कैसे भी हो वापस लाएगा वो, भरोसा रख।
माँ,
मैंने कहा था ना, कैसी भी सिचुएशन हो मोदी जी हमें घर ले आएंगे। वॉर रुकवा दी पापा और फिर हमारी बस निकाली पापा।
देखा, चाहे दो देशों का संघर्ष हो या कोई आपदा, जो रक्षा करे हमारी सात समंदर पार, वो है हमारा परिवार।
हम करते हैं उनसे बेहद प्यार।
मेरा भारत मेरा परिवार।
प्रसार भारती ने जनता तक सही और सटीक सूचनाएं विभिन्न भाषाओं में पहुंचाने के लिए एक विशेष पहल की है। प्रसार भारती ने समाचार साझा करने वाली सेवा पीबी शब्द की शुरुआत की है। ये सेवाएं पूरी तरह से निःशुल्क है। इस रिपोर्ट को आइए देखते हैं।
सही, सार्थक और सटीक सूचनाएं अलग अलग भाषाओं और अलग अलग माध्यमों के जरिए जनता को आसानी से उपलब्ध हो। इसके साथ ही मीडिया संस्थानों को भी खबरों के लिए सूचनाएं आसानी से मुहैया हों। इस दिशा में सार्वजनिक प्रसारणकर्ता प्रसार भारती ने बड़ी पहल की है। प्रसार भारती ने समाचार साझा करने वाली सेवा पीबी शब्द की शुरुआत की है। खास बात यह है कि ये सेवाएं पूरी तरह निःशुल्क होंगी। इससे छोटे समाचार पत्रों, टीवी चैनलों और डिजिटल पोर्टल्स को काफ़ी मदद मिलेगी। प्रसार भारती ने DD News और आकाशवाणी समाचार की अपडेटेड वेबसाइट और updated news on air mobile app भी लॉन्च किया है।
ये अपने आप में बहुत क्रांतिकारी कदम है। इसमें आपको डीडी का लोगो का इस्तेमाल नहीं करना पड़ेगा और क्लीन फीड आपको इसमें मिलेगी, सही समय पर मिलेगी, स्थानीय भाषा में मिलेगी और देश के कोने-कोने में क्या हो रहा है, जहां तक एक छोटा समाचार पत्र, मैगजीन या चैनल जिसको सूचना लेने में बहुत दिक्कत आती थी, वो कभी इतना बड़ा नेटवर्क खड़ा ही नहीं कर सकता था। आज उसके लिए वो नेटवर्क चौबीस घंटे तीन सौ पैंसठ दिन, अगले तीन सौ पैंसठ दिन के लिए बिल्कुल मुफ्त में प्रसार भारती ने आपको ऑप्शन दे दी है। एक बहुत बड़ी पहल।
पीबी शब्द प्लेटफॉर्म ग्राहकों को वीडियो, ऑडियो, टेक्स्ट, फोटो और अन्य प्रारूपों में दैनिक समाचार फीड प्रदान करने के लिए डिजाइन किया गया है। ये फीड अधिकांश भारतीय भाषाओं में उपलब्ध होगी और पचास समाचार श्रेणियों में फैली होगी। प्रसार भारती के पत्रकारों, संवाददाताओं और स्ट्रिंगरों के विशाल नेटवर्क द्वारा संचालित ये सेवा देश के विभिन्न हिस्सों से नवीनतम समाचार उपलब्ध कराएगी।
This is a pilot that uh, Prasar Bharati is starting, and I'm, I'm confident that this is going to be uh, beneficial to the dissemination and uh, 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 dissemination of news across channels, across mediums, and uh, would also help uh, uh, you know, provide good, meaningful information to the citizens of our country.
Doordarshan और आकाशवाणी का एक व्यापक पंद्रह सौ के करीब लोगों का न्यूज़ गैदरिंग नेटवर्क है जो भारत के सभी हिस्सों में काम कर रहा है और बड़ी संख्या में समाचार हमारे पास रोज़ बनकर आते हैं। और अब एक ये प्रयास, एक पहल आरंभ की जा रही है कि जो समाचार हम एकत्रित कर रहे हैं वो मीडिया सेक्टर के अंदर हमारे जो सभी साथी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, चाहे वो न्यूज़पेपर्स हों, चाहे पीरियोडिकल्स हों, चाहे चैनल्स हों या पोर्टल्स हों, उनके साथ हम ये फीड शेयर करें।
गौरतलब है कि DD News और आकाशवाणी न्यूज़ की अपडेटेड वेबसाइट और नया न्यूज़ ऑन एयर ऐप उपयोगकर्ताओं को सरल और सहज सामग्री उपलब्ध कराएगा। दिल्ली में प्रसार भारती की इस बड़ी पहल के लॉन्च के मौके पर सूचना प्रसारण मंत्रालय के कई वरिष्ठ अधिकारी भी मौजूद रहे। शैलेंद्र मिश्र की रिपोर्ट, DD News, Delhi.
और अब नजर डालते हैं देश की कुछ और महत्वपूर्ण खबरों पर फटाफट अंदाज में। आप देखिए इन खबरों को और हमें दीजिए अनुमति। नमस्कार।
रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने तीन लाख कैडेट रिक्तियों के साथ एन सी सी यानी राष्ट्रीय कैडेट कोर के विस्तार के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। इस विस्तार से देश भर के शैक्षणिक संस्थानों में एन सी सी की बढ़ती मांग को पूरा करने की उम्मीद है। उत्तराखंड समान नागरिक संहिता दो हज़ार चौबीस से जुड़ी बड़ी खबर। राष्ट्रपति ने उत्तराखंड समान नागरिक संहिता दो हज़ार चौबीस विधेयक को मंजूरी दे दी है। इस मंजूरी को उत्तराखंड की बी जे पी सरकार के लिए एक बड़ी उपलब्धि माना जा रहा है। वर्ष दो हज़ार सत्तर तक शून्य कार्बन उत्सर्जन के लक्ष्य को हासिल करने की दिशा में बड़ी पहल करते हुए भारी उद्योग मंत्रालय ने इलेक्ट्रिक मोबिलिटी प्रोत्साहन स्कीम की शुरुआत की है। केंद्रीय भारी उद्योग मंत्री महेंद्र नाथ पांडे ने आज ये जानकारी देते हुए बताया कि पाँच सौ करोड़ रुपए की ये विशेष प्रोत्साहन योजना अगले चार महीने तक चलेगी।
बिहार में एन डी ए के सहयोगी चिराग पासवान ने बी जे पी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जे पी नड्डा से मुलाकात की। जे पी नड्डा से मुलाकात के बाद चिराग पासवान ने कहा कि हमने आगामी लोकसभा चुनावों के लिए बिहार में सीट बंटवारे को अंतिम रूप दे दिया है।
साल, बरस और सदी नहीं, एक युग गुजर जाएगा। उम्र न पूछो वंडर की, जब फर्क नजर आएगा। वंडर सीमेंट, फर्क नजर आएगा।
तुम्हें पता है इन्वेस्टर्स के लिए एक इन्वेस्टर प्रोटेक्शन फंड होता है, I P F.